Hello friends, welcome to my channel again. आज के वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रही हूँ शहनाज हुसैन का फाइव स्टेप पपाया फेशियल। तो मैं आज आपको दिखाऊंगी सलून से, तो मैं आपको दिखाऊंगी प्रोफेशनली हम कैसे कर सकते हैं घर पर बैठे शहनाज का पपाया फेशियल। मैं आपको बता दूं पपाया जो है काफ़ी अच्छा रहता है टैनिंग रिमूव करने के लिए, और साथ में समर्स जो हैं स्टार्ट हो चुके हैं, तो इससे अच्छा कोई फेशियल नहीं होगा समर्स के लिए और डी टैन के लिए भी। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर से ऐसे पांच ट्यूब्स निकलते हैं, क्योंकि ये फाइव स्टेप फेशियल है। फर्स्ट नंबर पे हमें मिल जाता है क्लिनजर, सेकंड नंबर पे स्क्रब, थर्ड नंबर पे क्रीम, फोर्थ नंबर पे पैक एंड फिफ्थ नंबर पे आपको मिल जाता है इसका मॉइस्चराइजर। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए मैं आपको दिखाती हूँ शहनाज का papaya facial direct from salon से। तो अब ये करने जा रही है स्टेप नंबर वन जो कि है क्लिनजर का।
हम शहनाज हुसैन का पपाया फेशियल करने जा रहे हैं और पहला स्टेप है इसका बायो हाइड्रेटिंग क्लिनजर। ये ट्यूब फॉर्म में आता है। हमने ये हाइड्रेटिंग क्लिनजर है, makeup remove and dirt remove करने के लिए काम आता है। ये ड्राई स्किन के लिए बहुत अच्छा है क्लिनजर, आप होम केयर में भी यूज़ कर सकते हैं। हम सर्कुलर मूवमेंट में मसाज देंगे, जेंटल मसाज है। अगर क्लाइंट ने लिपस्टिक लाइनर लगाया, मेकअप लगाया तो ये रिमूव कर देता है। बहुत अच्छा क्लेंजर है, ड्राई स्किन के लिए बेस्ट क्लेंजर है ये। फोरहेड, नेक, ईयर सब हम सर्कुलर मूवमेंट में मसाज करेंगे वन टू टू मिनट्स बस। कॉटन या वेट टिश्यू से इस फेस को क्लीन करेंगे। सबसे पहले हम आई एरिया करेंगे क्योंकि आई एरिया जो होता है वो सेंसिटिव होता है, तो सबसे पहले हमने आई एरिया किया है, फिर rest of the face clean किया है। अच्छे से हम ईयर्स क्लीन करेंगे। ऊपर देखना,
तो अब ये करने जा रही हैं स्टेप नंबर टू, जो कि है स्क्रब का।
इस फेशियल का सेकेंड स्टेप करने जा रहे हैं जो कि एक्सफोलिएटिंग स्क्रब है। एक्सफोलिएटिंग स्क्रब इसलिए यूज़ होता है dead cells and blackheads and whiteheads remove करने के लिए। तो इसमें हम स्मॉल सर्कुलर स्टेप्स लेंगे ताकि जो dead cells and tanning blackhead whitehead है वो सॉफ्टन हो जाए। और ये ये फेशियल जो है वो पपाया फेशियल है और पपाया फेशियल वाइटनिंग के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। ये आप ब्राइडल्स को भी दे सकते हैं। टैन अगर फेस हो तो बहुत अच्छा रिजल्ट है। पिगमेंटेशन अगर आपके फेस पर है तब भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा फेशियल है, आप ट्राई करिए। अकॉर्डिंग टू स्किन हमेशा आपने एक्सफोलिएटिंग करनी है। अगर ड्राई स्किन है तो two one to two minutes कर लीजिए, इससे ज़्यादा ना करें। ऑयली स्किन है तब भी आपका प्रेशर लाइट होना चाहिए, प्रेशर बहुत हार्ड नहीं देना। नोज़ पर सबके ही ब्लैक व्हाइट हेड्स होते हैं, सॉफ्टन करने के लिए anti clockwise and clockwise circular massage देंगे। आइज़ पर भी एकदम जेंटल प्रेशर देंगे, ज़्यादा नहीं देंगे। फोरहेड पे भी circular motion, white head black head जहाँ भी होंगे वो सॉफ्टन हो जाएंगे और इजीली रिमूव हो जाएंगे। ज़्यादा प्रेशर से नहीं ब्लैक हेड्स रिमूव करने हमें, जितने इजीली रिमूव हो रहे हैं उन्हीं को करिए। ज़्यादा करने से निशान पड़ जाता है जो कि नहीं जाता। बहुत ज़्यादा ब्लैक हेड वाइट हेड्स हैं तो आप स्टीम भी दे सकते हैं। अगर नहीं है बहुत ज़्यादा तो स्टीम की इतनी नेसेसिटी नहीं है। मॉइस्ट कॉटन या मॉइस्ट टिश्यू से आप फेशियल टिश्यू से आप क्लीन कर सकते हैं। ये जो है एक्सफोलिएटर है, तो एक्सफोलिएटर जो होता है वो स्क्रब से इसके ग्रैनुल्स थोड़े छोटे होते हैं एंड काफ़ी क्लीन ये बहुत अच्छे से करता है, इतना स्क्रब नहीं कर पाता, ये बहुत डीप स्किन तक जाके एकदम क्लीन कर देता है। एंड हमेशा एक्सफोलिएटिंग करते समय ध्यान रखिए कि ओपन पोर्स अगर आपके क्लाइंट को या आपको हैं तो प्रेशर बहुत लेस रखें और उस एरिया को ज़्यादा से ज़्यादा अवॉइड ही करें, क्योंकि ज़्यादा एक्सफोलिएटिंग से ओपन पोर्स भी होते हैं, तो हमें नहीं करना ज़्यादा स्क्रब।
हमने एक्सफोलिएटिंग कर ली है, इसके बाद अब हम एक्सट्रैक्शन करेंगे या ब्लैकहेड्स रिमूव करेंगे जिसको कहते हैं। ब्लैकहेड्स रिमूव करते समय हमेशा स्ट्रेच करें एंड ब्लैकहेड रिमूवर हमेशा स्टरलाइज होना चाहिए। एक क्लाइंट का यूज़ करके दूसरे पर ना यूज़ करें। एंड अगर आप ये फेशियल हमसे करवाना चाहते हैं तो हमारे इंस्टाग्राम लिंक पे आप डी एम कर सकते हैं। ये हमने blackheads and whiteheads remove हम कर रहे हैं। ये ब्लैकहेड स्टिक भी कुछ लोग बोलते हैं, कॉमोडोन भी कुछ लोग बोलते हैं इसको। ये रिमूव करने के लिए इनके वाइट हेड्स आपको दिख ही रहे होंगे कि ब्लैकहेड्स नहीं है, इनके वाइट हेड्स हैं। लिप्स अंदर लिप्स अंदर कराएं एंड इसके बाद white head and blackhead remove करेंगे। बाकी नीट है स्किन। अब हम इसके बाद रोज़ वाटर यूज़ कर रहे हैं। इस किट में तो नहीं आता, आप कोई भी रोज़ वाटर यूज़ कर सकते हैं। शनाज का अगर आपको करना है तो शारोज़ के नाम से मार्केट में आता है, आप ले सकते हैं। एंड कॉटन से हम डैब डैब करेंगे, या आप ठंडे पानी का कंप्रेशर भी दे सकते हैं। बट अभी अभी बहुत ठंड है, मतलब बहुत गर्मी नहीं आई, तो अभी आप ऐसे डायरेक्ट भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं टैपिंग कर रही हूँ स्किन पे, इससे पोर्स टाइटन होते हैं। हमने एक्सफोलिएटिंग करी है, एक्सफोलिएटिंग से ओपन पोर्स जो हैं बढ़ जाते हैं, इसलिए उसको टाइटन करना बहुत ज़रूरी है।
अब ये करने जा रही हैं स्टेप नंबर थ्री जो कि है नरिशिंग क्रीम का।
अब हम इस फेशियल का थर्ड स्टेप करने जा रहे हैं, पपाया नरिशिंग क्रीम। ये नरिशिंग क्रीम है, ड्राई स्किन के लिए बहुत अच्छी है एंड पिगमेंटेशन स्किन के लिए भी बहुत अच्छी है। और ये क्रीम हाइड्रेटिंग है एंड कम लगती है, बहुत ज़्यादा नहीं लगती। शनाज की क्रीम्स आपको पता ही है, बहुत थिक क्रीम्स होती हैं, जो प्रोडक्ट जो है लेस लगता है एंड इफेक्ट बहुत अच्छा आता है।
हम नेक से मसाज करना शुरू करेंगे। सर्कुलर मूवमेंट में हम थ्री टू फाइव स्टेप्स लेंगे हर स्टेप को। ये जॉ लाइन शार्प करने का स्टेप है। अगर आपको क्लाइंट आके कहता है हमें जॉ लाइन शार्प करनी है तो हम मसाज इस तरह देके उनकी जॉ लाइन काफ़ी हद तक शार्प कर सकते हैं। लिफ्टिंग मसाज दे सकते हैं। अपवर्ड डायरेक्शन में हमेशा मसाज देनी चाहिए, डाउनवर्ड में नहीं देनी। तो हम अपवर्ड मसाज कर रहे हैं, अप ऊपर की तरफ मसाज दें। One two three and four, four three two one, four three two one, one two three four. And हम ये हमारी जो थी लाफ्टर लाइन की मसाज थी। इसके बाद अब हम नोज़ की मसाज कर रहे हैं, anti clockwise and clockwise. Nose tip पर भी मसाज देंगे, नोज़ ब्रिज पर भी मसाज देंगे। अटेंशन पॉइंट को प्रेस करेंगे। अब हम आई मसाज दे रहे हैं। डार्क सर्कल्स जिनको हो या आईज पे क्रोफेट आईज हो तो उनको हम सर्कुलर मूवमेंट में मसाज दे सकते हैं। हम टेम्पल्स पे एट बनाएंगे, बिग एट बनाएंगे हम। ये मैं सर्कल बना रही हूँ। Cup and vibrate, cupping vibrate. ये मैं एट बना रही हूँ।
बहुत फास्ट हैंड्स नहीं चलाने, प्रेशर लगना चाहिए एंड जो हमारी क्रीम है वो पेनिट्रेट होनी चाहिए। बहुत जल्दी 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 स्टेप नहीं करने चाहिए फेशियल के। मैं क्रॉस बना रही हूँ फिंगर से, इंडेक्स फिंगर से क्रॉस बना रही हूँ। से यहाँ पे फाइन लाइंस आ जाती हैं, वो हट जाती हैं इस मसाज से, तो आप क्रॉस इंडेक्स फिंगर के प्रेशर से दे सकते हैं। एंड इसके बाद मैं आईब्रोज पर प्रेस करूँगी। फोरहेड एंड आई की मसाज हमेशा फोकस करनी चाहिए क्योंकि सबसे ज़्यादा एजिंग जो है फोरहेड एंड आई मसाज पर ही होती है, तो मैटर करती है कि आपको अच्छे से अच्छी मसाज देनी चाहिए उधर। स्किन का टच कभी भी मसाज करते हुए छोड़ना नहीं चाहिए, एक हैंड हमेशा स्किन के टच में होना चाहिए। सर्कुलर मूवमेंट में massage, according to skin massaging time रहता है। यंग स्किन पे आपका टेन मिनट्स इनफ है एंड ओल्ड स्किन जो मैच्योर स्किन होती है उस पर fifteen to twenty minutes depend upon the skin. बहुत सेंसिटिव पे five seven to ten minutes enough है। बहुत ज़्यादा मसाज नहीं देनी चाहिए, जितनी इनफ है आप उतनी ही मसाज दें। नेक को मैं अपवर्ड मसाज दे रही हूँ, नेक की लाइंस को ये हटाता है। मैं राउंड बना रही हूँ थंब से चिन पर। मैं फेस ऐसे करूँगी साइड पर एंड अपलिफ्ट मसाज दूंगी। Meet at the attention point. जिनको चीक्स पर फाइन लाइंस आ जाती हैं उनके लिए अपलिफ्ट मसाज है एंड ग्लो के लिए बहुत अच्छा स्टेप माना जाता है ईयर के पीछे से अटेंशन पॉइंट पे प्रेस करना। वन बाय वन नेक से चीक्स तक।
चिन पे आएंगे हम दोबारा, जॉ लाइन पर, lower lip, upper lip, lower lip, upper lip. ये लाफ्टर लाइन की रिंकल्स को दूर करता है। हाथ में प्रेशर अगर रिंकल्स हैं तो होना चाहिए, अगर नहीं है तो जेंटल प्रेशर होना चाहिए। आप स्किन को जज करिए कैसी स्किन है, उस हिसाब से प्रेशर एंड मसाज टाइमिंग्स दीजिए। इस क्रीम के साथ आपने बहुत लिटिल वाटर लेना है, क्योंकि शनाज की क्रीम्स जो होती हैं वो थिक क्रीम्स होती हैं एंड बहुत लिटिल वाटर से ही बहुत फैलती हैं। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा पानी ना लें, बहुत कम पानी लें, आपका हैंड मूवमेंट होना चाहिए उतना लें। और लिटिल एब्जॉर्ब इसको करके मसाज देनी है एंड एब्जॉर्ब होने के बाद इसको वाइप ऑफ नहीं करना, इसके ऊपर ही हम नेक्स्ट स्टेप करेंगे। हमने ऑलमोस्ट क्रीम जो है एब्जॉर्ब कर दी है स्किन में एंड मैं लास्ट में प्रेशर पॉइंट्स जो देने हैं स्किन पे अपलिफ्टिंग वाले वो दे रही हूँ। लास्ट स्टेप हम इसके बाद देंगे जो है, इसके बाद हम ईयर मसाज देंगे एंड लास्ट हम कैट स्क्रॉल करेंगे। ईयर्स को निगलेक्ट नहीं करना चाहिए, ईयर मसाज ज़रूर देनी चाहिए और ईयर के पीछे हमेशा फिंगर से प्रेशर देना चाहिए, इससे ग्लो बहुत अच्छा होता है फेशियल में। जो क्लाइंट कंप्लेन करते हैं मेरा ग्लो नहीं आता फेशियल में, तो आप ईयर के पीछे ज़रूर मसाज दें, ग्लो ज़रूर आएगा। अब हम कैट स्क्रॉल कर रहे हैं एंड हमारी मसाज यहाँ पर ख़त्म है।
तो अब ये करने जा रही हैं स्टेप नंबर फोर, जो कि है फेस पैक को अप्लाई करने का।
ये फोर्थ स्टेप है पपाया फेस पैक।
मैंने फेस पर ही डाला है एंड इसके बाद मैं फिंगर से अपलिफ्ट में इसको अप्लाई कर रही हूँ। आपके लिप्स एंड आईज अवॉइड करने हैं कि पपाया है तो थोड़ा ईचिंग कर सकता है क्योंकि इसमें एंजाइम्स होते हैं जो स्किन लाइटनिंग का काम करते हैं, तो थोड़ा ईचिंग कर सकता है। And eye area and lips area हमारा सेंसिटिव होता है तो हमें अवॉइड करना है वहाँ पर, तो आप वहाँ पर ना लगाएं। नेक पर भी हम लगाएंगे, नेक को निगलेक्ट नहीं करेंगे हम, नेक पर भी अच्छे से हम अप्लाई करेंगे। इस पैक को हम फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट छोड़ेंगे, उसके बाद हम इसको वाइप ऑफ करेंगे और किस तरह करेंगे वो मैं आपको नेक्स्ट स्टेप में दिखाती हूँ किस तरह इसको वाइप ऑफ करेंगे। एक थिन लेयर लगा दी है मैंने, आप देख सकते हैं eyebrow area and lip area and eye area मैंने अवॉइड किया है और आप भी अवॉइड करिए। अब ये पैक लग चुका है, हम इसको पंद्रह से बीस मिनट के लिए टिल ड्राई होने तक छोड़ेंगे। जैसे कि पंद्रह मिनट हो चुके हैं तो मैं फिंगर टिप्स की हेल्प से पहले पैक को लूजन कर रही हूँ पानी से। पानी की हेल्प से हम इसको लूजन कर देंगे एंड सर्कुलर मूवमेंट में मसाज देंगे ताकि पैक ड्राई एकदम से नहीं रिमूव होता, तो उसको पहले सॉफ्ट करेंगे। कोई भी आपको पैक उतारना है तो इससे पैक का इफेक्ट ज़्यादा अच्छा आता है स्किन में सर्कुलर मूवमेंट से एंड पानी लेकर। जैसे कि हमारा पैक जो है वो लूज हो गया है तो मैं मॉइस्ट कॉटन या टिश्यू, वेट टिश्यू से रिमूव कर रही हूँ।
क्लीन करने जा रहे हैं। हमने फेस अच्छे से क्लीन कर लिया है। जैसे कि हमने ears and full face and neck सब क्लीन कर लिया है अच्छे से। जैसे कि आप देख सकते हैं कि फेस पैक रिमूव हो गया है, तो आप फेस देख सकते हैं कितना अच्छा नीट रिजल्ट लग रहा है।
तो अब ये करने जा रही हैं स्टेप नंबर फिफ्थ, जो कि है मॉइस्चराइज़र को अप्लाई करने का।
इसका next step papaya moisturiser use करेंगे। ये हम डॉट डॉट करके एंड इसको एब्जॉर्ब कर देंगे फेस एंड नेक तक। आप इसमें बैक मसाज देना चाहें तो दे सकते हैं। एंड फिंगर टिप्स की हेल्प से हम इसको एब्जॉर्ब कर देंगे, जिससे स्किन जो है हाइड्रेट रहेगी एंड एकदम रेडिएंट दिखेगी। तो मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाएं। अगर क्लाइंट डे टाइम में आया है तो सनस्क्रीन भी लगा कर भेजें। अगर इवनिंग टाइम है, सन नहीं है, तब आप सनस्क्रीन जो है अवॉइड कर सकते हैं, अदरवाइज़ मॉइस्चराइज़र तो मस्ट है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से मॉइस्चराइज़र जो है एब्जॉर्ब कर दिया है और आप रिज़ल्ट देख सकते हैं कितना अच्छा स्किन पे आया है। मैं आपको इस फेशियल के बाद ये टिप देती हूँ कि ट्वेंटी फोर आवर्स तक आपने फेस वॉश नहीं करना है एंड सोप बिल्कुल यूज़ नहीं करना, ना ही कोई फेस वॉश यूज़ करना है। एकदम हाइड्रेट स्किन रहने दीजिए। ये मॉइस्चराइज़र स्किन पर लगा रहे। जो भी हमने प्रोडक्ट यूज़ करे हैं वो स्किन पर काम करते हैं। अगर हम फेस वॉश करेंगे तो वॉश ऑफ हो जाएंगे, इसलिए हमें उसको वॉश ऑफ नहीं करना। इससे आपका फेशियल जो है लॉन्ग लास्टिंग रहेगा और ग्लो एंड रेडिएंट स्किन रहेगी लंबे टाइम तक। एंड ट्वेंटी वन डेज़ के बाद आप दोबारा ये सिटिंग ले सकते हैं। आप इस फेशियल का रिजल्ट देख सकते हैं कितना अच्छा रेडिएंट एंड ग्लोई आया है। आप देख सकते हैं कितना शाइनी लग रहा है फेस।
बस मेरी आज की वीडियो, I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल पर आपको बहुत तरीके के फेशियल देखने को मिल जाएंगे, आप जाकर देख सकते हैं फेशियल की प्लेलिस्ट के अंदर से। तो I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में प्रेस करें बेल आइकन को भी, ताकि मैं जैसे ही न्यू वीडियो डालूँ तो अपडेट आपको मिल सके। तो अब मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then I am signing off, bye.